इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए Assignment सबमिशन का कंफर्म लास्ट डेट क्या है और जो भी लास्ट डेट है इसको और आगे एक्सटेंड किया जाएगा या फिर नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट, आप दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए अपना Assignment कब से सबमिट करवा सकते हैं, तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। पहले तो आपको इतना पता होना चाहिए कि दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आपको कौन सा वाला Assignment का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा और Assignment के क्वेश्चन पेपर के बारे में पूरा डिटेल में मैंने इस वीडियो में बता रखा है। अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। साथ ही में एक ऐसी गलती है जिसके वजह से आपका पूरा का पूरा Assignment भी रिजेक्ट किया जा सकता है, तो उन सभी चीजों के बारे में मैंने इस वीडियो में डिटेल में बता रखा है। इस वीडियो को आप देख सकते हैं, इसका लिंक नीचे दिया गया है। और अब बात करते हैं इस वीडियो की। जब आप वेबसाइट पर Assignment का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए आते हैं तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करते हैं तो उस पर क्या रहता है कि Assignment सबमिशन का जो लास्ट डेट रहता है वो आपको इस तरीके से बताया जाता है। और वहीं बात करें दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए Assignment सबमिशन का लास्ट डेट क्या है, तो अगर आप क्वेश्चन पेपर पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको अलग-अलग डेट बताया जाता है। जैसे कि किसी पर आपको 15 सितंबर बताया जाएगा, किसी पर आपको 30 सितंबर बताया जाएगा, किसी पर आपको 15 अक्टूबर बताया जाएगा और किसी पर आपको 31 अक्टूबर बताया जाएगा। तो ऐसे में आप इसको देख करके कंफ्यूज हो सकते हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग डेट क्यों दिया गया है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो जो आपका Assignment का क्वेश्चन पेपर रहता है वो वेबसाइट पर एक साल पहले ही अपडेट कर दिया जाता है। जैसे कि जो भी स्टूडेंट जनवरी 2024 में एडमिशन लेंगे उनके लिए जो Assignment का क्वेश्चन पेपर है वो अभी से ही अपडेट कर दिया गया है और लास्ट डेट भी अभी निर्धारित कर दिया गया है उनके लिए। तो यहाँ पर जो डेट आपको बताया जाता है वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग डेट इस पर रखा जाता है। तो वहीं बात करें दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए अभी Assignment सबमिशन का कंफर्म लास्ट डेट है 30 सितंबर 2023। लेकिन ये जो आपको 30 सितंबर बताया गया है इसको जो है एक्सटेंड किया जाएगा और आपको जो है 31 अक्टूबर तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। अभी है 30 सितंबर, यहाँ पर जो 15 सितंबर बताया गया इसको आप इग्नोर कीजिए। अभी है 30 सितंबर लास्ट डेट Assignment सबमिशन का, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको अक्टूबर एंड यानी कि 31 अक्टूबर तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। और वहीं बात करें कि दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आप अपना Assignment कब से सबमिट करवा सकते हैं, तो दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए आप अपना Assignment सितंबर के फर्स्ट वीक से सबमिट करवा सकते हैं। और बात करें कि आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा या फिर ऑफलाइन, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस वाले वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा कि आपको Assignment ऑनलाइन सबमिट करना होगा या फिर ऑफलाइन सबमिट करना होगा। यहाँ पर सभी जानकारी को मैं अपडेट कर दूंगा। फिलहाल जो भी रीजनल सेंटर Assignment को ऑफलाइन मोड में सबमिट लेने वाले हैं उनका डिटेल्स मैंने पहले ही यहाँ पर अपडेट कर दिया है। बाकी बाद में जो भी गाइडलाइंस आता है उसे मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। और बाई चांस अगर आपके रीजनल सेंटर की तरफ से Assignment सबमिशन का कोई भी मोड आपको नहीं बताया जाता है तो जो भी आपका स्टडी सेंटर है स्टडी सेंटर पर जा करके आपको अपना Assignment ऑफलाइन मोड में सबमिट करवाना होगा। बाकी अभी आपके पास काफ़ी सारा समय बचा हुआ है, आप अपना Assignment जो है तसल्ली पूर्वक बना सकते हैं। आप जितना अच्छा Assignment बनाएंगे आपको उतने ही अच्छे नंबर दिए जाएंगे, क्योंकि आपका जो Assignment रहता है इसका 30% जो है आपके फाइनल ग्रेड यानी कि जो आपका फाइनल मार्कशीट आता है उसमें ऐड किया जाता है। तो आप अच्छा से Assignment को बनाइए, इससे ये फायदा होगा कि जो आपका ओवरऑल परसेंटेज बनेगा उसको इंक्रीज करने में आपका Assignment ही काफ़ी आपकी हेल्प करने वाला है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।